भारत और श्रीलंका के बीच कोलंबो टेस्ट मैच के तीसरे दिन का खेल खत्म हो गया है। श्रीलंका ने दूसरी पारी में फॉलो ऑन मिलने के बाद 2 विकेट के नुकसान पर 209 रन बना लिए हैं। हालांकि श्रीलंका की टीम अभी भी भारत की पहली पारी के स्कोर के मुकाबले 230 रन पीछे है। दूसरी पारी में श्रीलंका के कुशाल मेंडिस और दिमुथ करुणारत्ने ने शानदार साझेदारी की। मेंडिस ने टेस्ट में तीसरा शतक पूरा किया। वहीं 110 रन बनाकर मेंडिस पांड्या की गेंदबाजी के शिकार हुए, जबकि दिमुथ करुणारत्ने नाबाद 92 रन पर खेल रहे हैं। पहली पारी में श्रीलंका के निरोशन डिकवेला ने 51 और एंजेलो मैथ्यूज ने 26 रन की महत्वपूर्ण पारी खेली। मैच के तीसरे दिन श्रीलंकाई टीम ने 2 विकेट पर 50 रन से आगे खेलना शुरू किया। तीसरे दिन की शुरुआत में ही टीम के विकेट गिरने का सिलसिला शुरू हो गया और पहले सेशन में ही टीम 183 रन पर ढेर हो गई। भारत की ओर से रविचंद्रन अश्विन सबसे सफल गेंदबाज रहे। उन्होंने 69 रन देकर 5 विकेट झटके। उन्होंने 26वीं बार पारी में 5 विकेट लेने की उपलब्धि हासिल की है। शमी और रविंद्र जडेजा के खाते में भी 2-2 विकेट आए। भारतीय टीम ने इस मैच में श्रीलंका को फॉलो ऑन दिया है। इससे पहले भारत ने पहली पारी में 9 विकेट पर 622 रन बनाकर पारी घोषित की थी। DB Live की रिपोर्ट।